हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अंजली और वेलकम है आप सब का मेरे चैनल में फ्रेंड्स आज नौरात्री श्वेचल में मैं बना रही हूं यहां पे समुंदाने का वड़ा आज नौरात्री का तीसरा दिन है और जो लोग ब्रत हैं जो लोग सेने नमक का यूज करते हैं उनके यह बहुत ही अच्छी रेस्पी है तो लोग जरू ट्राइए करिएगा अब इन ब्रत का भी आप इसे बना के इंज्वाय कर सकते हैं बहुत ही हल्दी होता है वच्चो को भी दे सकते हैं इस रेस्पी को बनाने के लिए हमने एक उबला आलू लिया है सौरी दो बला आलू आप सीम भी रखके बना सकते हैं तीन से चार हरी मिर्ची सभी को एक साथ सौटे करना है सब उन्दाना सीखता तो है पर दिखता नहीं है क्योंकि वाइट होता है और यह सीखते सीखते हार्ड हो जाएगा लेकिन आपको लगेगा नहीं कि यह सीक रहा है तो इसे हलका साथ सौटे कर लेते हैं यहनि कि थोड़ा सा भूलना आओगा इसमें सोना पन आ जाएगा तो देखिया मुंपली क्रेक हो गई है सब उन्दाना आपको वाइट का वाइट ही दिख रहा है लेकिन आपको दिख रहा है कैमरे में दिख रहा है सामने से थोड़ा ठंडा करेंगे उसके बाद इसे डालेंगे मिक्सी बाउल में सारे को मिक्सी बाउल में एट करने के बाद क्या करेंगे इसको हम बारिक सा पाउडर बनाएंगे इसे हमें सुखाय पीसना है तो फटा फट से पहले पीस के पाउडर रैडी कर लेते हैं कितना बढ़िया सा य यहां पर हमने कुछ मसारे लिये हैं, जैसे कि जो मिर्ची हमने सोटे किया था वो वाली मिर्ची है, काली मिर्च यानि कि ब्लैक पेपर, अद्रग और जीरा, तो इसे हम क्या करेंगे, साब उन्दाने को पीशने के बाद, उसी मिक्सी बाउल में इसे डाल के दर दरा सा पीश लेंगे, बिना पानी का, तो चलिए पीश लेते हैं, और साथी साथ में यहाँ पर देखिए, कटा हुआ हरा धनिया, दो बड़े चमच इमली, और दो कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा अद्रक का टुकड़ा, हमने लिया है, चटनी बनाने के लिए, इसके साथ, स्पैसी और कटी मिठी वाली चटनी बनाऊंगे, तो यह हलका सा यह करब है, अब इसमें हम इस पसाले को भी पीछ के एक कर देते हैं, यहाँ पर देखिए, बहुत बढ़िया मसाला है, यह बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है इसमें से, तो फिर्स में आपको जहां तक बता दू, जो आलो को मैंने मैस करके रखा है, उसे आप थंधा किया था, फिर मैस किया था, आलो भी डाल दिया, धनिया भी डाल दिया, आप सेंधा नमक भी डाल दिया, देखिए फरारी नमक, आप रेगुलर के लिए बना रहे तो रेगुलर नमक का युच्छ कर सकते हैं, मसालो का युच्छ कर सकते हैं, इससे कि यह और चटप तो यहां पर कुछ इस तरीके से हमें इसे गूत लेना है पानी बिल्कुल भी कब नहीं अगर आपको मौश्यर कम लगता है तो इसमें आप दही कभी उच कर सकते हैं अगर ऐसा लग रहा है कि बाइंड नहीं हो रहा है तो आप दो चमच इसमें दही डाल दीजिए बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा तो यहां पर अच्छे से यह आलू से ही बाइंड हो जा रहा देख सकते हैं यहां पर आप कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है तो चलिए नास्ता बनाना शूरू करते हैं हाथों में थोड़ा थोड़ा सा डो को लेना है जिससे कि हम रोटी की लोई बनाते हैं कुछ उस तरीके से हमें लेना है तो एक रोटी की लोई के बराबर हमें लड़ू बनाना है और उसे एकदम गोल स्मूथ करना है तो आपको मैं दिखा देते हूं जो भी मसाला आप एड़ करेगा फ्रेंड्स दरदरा पीस के एड़ करेंगे तो देखिए कितना बढ़ी है लूप आ रहा है इसका दिखने में कितना खुष सूरत लग रहा है यहां पर इतने सारे लड़ू बनके हमारे त्यार है सब उदाना के बाकी सारे को बना लेते हैं फिर गैस के पास चलते हैं रेशिपी पसंद आए तो लाइक शियर कमेंट करना नहीं भूलिएगा जितने भी लोग ब्रत हैं आपके घर में रिलेशन में सब को शियर करिएगा भी अर्शिपी को बहुत ही असान रेशिपी है बहुत जलती बन जाती है अब इसे हम घी में फ्राई कर लेंगे आप कुकिंग अले видео से जो भी आपके घरम लेबल हो मुंफली का ओल का भी यूज़ कर सकते हैं मैं तो करती हूं तो आभ ही फिलाल मैं इसे घी में फ्राइः घीं में फ्राई होने से तेस्ट दुबना हो जाता है बरत के कि इस भी रेसिपी को या बनाए या फ्राई करें नहीं प्राइड moet ज़ल्दि सीक जाता बहुत ही खुपसूरत लग रहा है हमारा नास्ता तो फटा-फट से इसे प्लेट में डिश आओट करते हैं और दूसरा बै। एट कर लेते हैं है तो हम निकार लेते हैं एक प्लेट में एक ठाली में दूसरा बैस भी फ्राई कर लेते हैं अब चलते हैं इसे फ्राई करने के बाद सर्व करने हैं लुप वैस कितना बढ़िया लग रहा है इतना कुरकुरा इतना क्रिस्पी हुआ है तो आप येकिन मानिए बनाएंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा तो यहां पर दीखे हम इसे सर्व कर रहे हैं साबुंदाने मुंपले और आलू की वड़े हैं ये बहुत ही चटपटे हैं बहुत ही करारे हैं तो यहां पर हम नेजर रख लिया है साथ में अब बनाई हुई वो चट्नी, इमली और धनिया की बहुत ही बढ़ियां कॉंबिनेस बहुत बढ़िया लुक दे रही है तो कैसी लगी मेरी ये प्यारी सी रेसिपी कमेंट चलूर करिएगा चैनल पर नहीं है तो सबस्क्राइब कर दिजेगा वेल आइकन प्रेज करना नहीं भूलेगा तो मिलती हूं नियो वीडियो नियो रेसिपी के साथ फ्रेंड्स वत्त के लिए आप लोग अपना ख्यान रखिए सवस्त रही है मस्त रही है और आप सभी को टेक केर और बाबाए